5 4। तो आज का MATCH जीतने के बाद गुजरात की टीम 10 में से 7 MATCH जीत चुके हैं, मतलब बच्चे 4 में से इन्हें कम से कम 2 MATCH जीतने हैं अपनी क्वालिफिकेशन यहां पर कंफर्म करने के लिए। और अगर देखें गुजरात के MATCH बचे किस किस से हैं, LSG, Mumbai, Hyderabad and RCB, 4 match इन्हें सिर्फ अब यहां से खेलने हैं और जो 4 MATCH इनके लिए कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा आसान भी रह सकते हैं। इसके बाद राजस्थान की टीम को इस हार के साथ बड़ा झटका लग चुका है, 10 में से 5 जीते हैं, 5 ही मुकाबले हारे हैं। तो जो राजस्थान की टीम हमें इस सीजन की शुरुआत में बहुत ज्यादा शानदार देखने को मिल रही थी, जिनके पास एक बहुत बड़ा इनपुट था कि ये टॉप 2 में रह रहे थे, हर एक इंसान इनको क्वालिफाई यहां से करवा रहा था PLAYOFFs के लिए।
गलत समय पे dip down.
लेकिन अगर आप देखें 10 में से इन्होंने 5 जीते हैं, 5 हारे हैं। RCB अगर आप POINTS TABLE पे देख लें, 9 में से उन्होंने 5 जीते हैं, 4 हारे हैं। 9 में से 5 मुंबई ने जीते हैं। Means now RCB and Mumbai are a little ahead than Rajasthan Royals. एक MATCH कम खेल के उनके भी अंक जो है वो यहाँ पर उनके साथ सेम 10 है, जबकि पंजाब और यहाँ पर जो राजस्थान की टीम है वो दोनों यहाँ से सेम पेज पर मौजूद हैं।
और कल दोनों के ही मैचेस हैं।
So with this situation, with this scenario, we can just say this कि गुजरात की टीम ही एकमात्र ऐसी टीम है जिनका अब यहाँ से क्वालिफिकेशन, जिनकी अब यहाँ से क्वालिफिकेशन बहुत ज्यादा इजी नजर आ रही है।
95% तय है।
4 में से 2 MATCH जीतने और जिस तरह से टीम ने आज परफॉर्मेंस किया है, I think this year as well this will be the first team which is ready to play off qualification.
या और कल के भी जो दो मुकाबले होंगे गाइस, जो हम देखेंगे, एक है CSK, एक बार POINTS TABLE सामने रहने दीजिएगा, MI और CSK का, दूसरा है RCB और दिल्ली का।
हाँ दिल्ली
अब दूसरे MATCH में लगभग लगभग ये अनुमान लगाया जा सकता है कि RCB के फेवर में ज्यादा जाएगा, बेंट उस तरफ है, जब तक कि दिल्ली फिर से कोई एक स्पॉइलर प्ले आउट ना कर दे। अगर ऐसा होता है तो RCB 10 मैचेस में से 6 जीत जाएगी और 2 अंक इनको मिल जाएंगे। पहले मुकाबले में जो भी टीम जीतती है, अगर MI जीतती है तो उनको भी 12 मिल जाएंगे। तो मतलब कल के दिन में या तो MI और RCB 12 अंकों के साथ दूसरे और तीसरे स्थान पे पहुंच जाएंगे, या
MI टॉप 2 पे आ सकती
जी
दूसरा कॉम्बिनेशन बनता है कि अगर RCB जीत रही है और CSK जीत रही है तो भी RCB फिर भी टॉप 4 में कल पहुंच जाती है। Now that puts a very important spot की राजस्थान कल नीचे आ जाएगी। और एक बार चेन्नई के साथ साथ अगर MI ने टॉप 4 में अपनी एंट्री बना ली, और वो भी इस टाइम पे जब 70% ऑफ the tournament हो चुका है, तो CSK और मुंबई तो दोस्तों यहाँ से प्रोग्रेस करेंगे ही फिर।
मनाली। मतलब कल राजस्थान को चाहिए कल अगर चेन्नई की टीम जीते और उसके बाद दूसरा MATCH दिल्ली की टीम जीते,
हाँ
दिल्ली जीते।
हाँ,
तब वो अपने आप को डेंजर सिचुएशन में नहीं पाएंगे। लेकिन अगर एक भी चीज फिसल जाती है तो वो टॉप 4 की जो इस समय आपके पास एक कुशन है, वो टॉप 4 के कुशन से आप वहां से स्प्लिट आउट हो जाएंगे, वहां से आप बाहर आ जाएंगे, जो दिक्कत बढ़ाएगा।
पकड़ है वो चली जाएगी।
बट ऐसा तो नहीं होगा कि दोनों मैचेस राजस्थान के अकॉर्डिंग जाएंगे या राजस्थान के फैंस के अकॉर्डिंग चाहिए। कल जो है, जो दोनों ही मैचेस हैं वो बहुत बड़ा उलटफेर करने वाले हैं। अगर से फॉर एग्जांपल अगर चेन्नई भी जीतती है दूसरे पे आ जाएगी, अगर नीचे से MI जीतती है 12 पॉइंट हो जाएंगे, MI दूसरे पे आ जाएगी, या फिर RCB जीतती है तो वो भी दूसरे नंबर पर आ जाएगी।
यप,
और उसके बाद नेट रन रेट का डिफरेंस रहेगा।
और नेट रन रेट से डिफरेंट रहेगा। यप, दूसरे तीसरे, हाँ।
लेकिन उसके बाद अगर आप देखें चेन्नई के कल हो जाएंगे 11 MATCH, यानी कि 11 मैचेस में से वो सिर्फ
हाँ
13।
और सिर्फ अगर कल हारती है, से फॉर एग्जांपल अगर हम कल हारने का लेते हैं तो 11 मैचेस में से उनके
हाँ, 11 पॉइंट्स रहेंगे।
11 ही पॉइंट्स रहेंगे और हार हो जाएगी 5।
यस, तो बेसिकली हो जाएगा जीटी,
हाँ, मतलब वो भी बराबर हो जाएंगे।
हाँ,
RCB, MI और एलएसजी, ये हो जाएगा सिनेरियो कल। सिंपल, अगर चेन्नई कल हारती है तो।
कल इनके 5 हो जाएंगे।
जी।
हाँ, कल इनके 5 मैचेस जो है, फिर इनके सिर्फ और सिर्फ 3 मैचेस बचेंगे और तीनों मैचेस इन्हें जीतने होंगे क्योंकि 11 पॉइंट हो चुके हैं।
हाँ, वो एक पॉइंट जो शेयर हुआ था।
अगर एक पॉइंट इनका होता, अगर वो 2 जीत चुके होते तो शायद ये टॉप 2 में ही रहते।
हाँ, यस,
कल अगर हार भी जाती चेन्नई तो शायद टॉप 2 में ही रहती, लेकिन क्योंकि अगर ये कल हार गए तो इनके पास बचेंगे सिर्फ 3 मैच और 3 मैच इन्हें तीनों जीतने होंगे क्योंकि क्वालिफिकेशन एटलीस्ट अभी जो सिनेरियो है आज की डेट में हम देखें ना, तो मुझे नहीं लगता कि 16 पे इतनी इजीली, 16 अंक तो आपको चाहिए, लेकिन 16 पर भी इतनी इजीली आप नंबर 4 में टॉप 4 में क्वालिफाई कर जाओगे क्योंकि
आपको 16 अंक चाहिए, 16 तो आपको चाहिए।
मतलब फिलहाल की बात यह है, अगर कहीं 1% चेन्नई की टीम को कल की जीत मिल जाती है तो गुजरात और Chennai are most favourable to make it to the qualifiers.
यहाँ पर नेट रन रेट जो है। हाँ,
लेकिन अगर कल मुंबई जीत गया, आप ये देखो कि मुंबई की
मुंबई जीत गया
भाई साहब,
जीत के साथ छलांग कितनी बड़ी लगाएगा मुंबई, मुंबई
नंबर 6 से नंबर 2,
6 से 2।
सीधा दूसरे नंबर पर आएगा।
दूसरे नंबर पर।
यप
और फिर आप कहोगे जी मुंबई ने दुनिया हिलाकर रख दी, कहते थे कि दुनिया हिला देंगे, और जैसा परफॉर्मेंस आ रहा है, अगर कहीं कल मुंबई की आती है बाद में बैटिंग तो वो मैच जीत रहे हैं, लेकिन अगर कहीं बाद में बॉलिंग आ जाती है, आप टॉस हार जाते हैं, तो आप इस बॉलिंग के साथ इतना उम्मीद नहीं रख सकते कि शायद ये बॉलिंग आपको जिताए, करंट फॉर्म को
यप, हाँ,
कई
मद्देनजर
वेरी वैलिड
कल
रखते हुए।
पॉइंट।
बिल्कुल एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस करनी होगी मुंबई की टीम को, सिर्फ बॉलिंग में नहीं बैटिंग में भी, क्योंकि आप अपने सबसे बड़े ओपोनेंट के साथ खेल रहे हो जिसका एक इतिहास रहा है, एक राइवलरी जो रही है एल क्लासिको जिसे हम बोलते हैं IPL.
हम्म
I think IPL शायद इतना बड़ा ना बनता अगर इन दोनों टीमों की वो राइवलरी ना होती। IPL को बड़ा बनाने में इन दोनों टीमों का बहुत बड़ा योगदान है।
बहुत से लोगों के लिए तो कल का ये दूसरा मैच उनके लिए फिनाले की तरह होगा, because this would be much more bigger MI और CSK फैंस के लिए then the actual final जो 28 को होगा।
हाँ हाँ, बिल्कुल। तो कल जो है वो बहुत बड़ा मैच है क्योंकि देखो मैं चेन्नई के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहा हूँ अभी, क्योंकि चेन्नई मोस्ट लाइकली सबकी फेवरेट है यहाँ पर, अगर थोड़ा सा मुझे <laughs> छोड़ दें, लेकिन अगर कल चेन्नई हार जाती, क्योंकि मुंबई के लिए तो फायदा है और चेन्नई वाले जितने भी फैंस हैं वो नहीं चाहेंगे
हाँ हाँ हाँ, जी,
Check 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 check
कल चेन्नई जो है वो हारे, क्योंकि चेन्नई ने एक मैच हमसे ज्यादा खेला है। ओहो, हमारे
संजू Samson
check check, आपको आवाज आ
रॉकस्टार जो है वो जुड़ चुके
जी,
रही है मेरी?
हैं और हम POINTS TABLE पर
आवाज आ रही है?
हाँ, अच्छा, ओ ओ
बात कर रहे थे, आवाज तो आपकी आ नहीं रही है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर कल चेन्नई हार जाती है तो भाई साहब मुंबई आ जाएगी 6 से नंबर 2 पर।
जी, हाँ,
विशेष टिप्पणी आपकी चाहिए।
और वो बहुत बड़ा उलटफेर हो जाएगा because उसके बाद तो यहाँ से सुशांत इनको हिलाना नामुमकिन होगा।
देखिए, बात सीधी सी है कि RAJASTHAN ROYALS, मैंने आपको पहले भी बोला था, RAJASTHAN ROYALS का मुझे ज्यादा चांस लग नहीं रहा। MUMBAI INDIANS definitely yes chance है, RCB डेफिनेटली यस चांस है, इवन आपके गुजरात तो जा ही जा रही है डेफिनेटली, जो आज जिस तरीके से खेला है।
हाँ जी, सुना। हाँ,
तो पहले भी मैंने अभी लाइव में आके यही बोला था, और थोड़ी सी टेक्निकल डिफिकल्टी हो रही है, पता नहीं आपने कैसा आज करा है ये, लेकिन MUMBAI INDIANS, और आपको सुनना भी होगा ना, अगर मेरी आवाज सुननी होगी लाइव में तो प्लीज हेडफोन लगा के सुनिए, ऐसे मत स्पीकर में मत सुनिए because मेरी आवाज मुझको आती है। तो MUMBAI INDIANS डेफिनेटली जिस तरीके का उनका फॉर्म चल रहा है उनको जाना चाहिए। और RAJASTHAN ROYALS मुश्किल हो गई आज जिस तरीके से हारे हैं, बैटिंग चल नहीं रही है, संजू सैमसन, जॉस बटलर, आप बोल लीजिए देवदत्त पडिक्कल की एक दो इनिंग आई है, हेटमायर शुरू में रन आए हैं, संजू सैमसन के शुरू में रन आए हैं, जॉस बटलर का तो आ ही नहीं रहे रन। तो ओवरऑल अगर आप देखिए तो Rajasthan Royals no I don't think के ज्यादा लंबा उनका है।
Okay, so मैं बैक जाऊंगा।
एंड इवन जो है आपकी पंजाब किंग्स, उनका भी नहीं लग रहा मामला। तो मेरे को तो RCB लग रहा है। RCB का हालांकि मिडिल ऑर्डर में प्रॉब्लम्स हैं और बॉलिंग में भी प्रॉब्लम्स हैं, बट फिर भी मुझे लग रहा है RCB किसी तरीके से, because VIRAT जिस तरीके से इस बार खेल रहे हैं, अगली बार भी देख लीजिएगा आप, कल है दिल्ली वर्सेस RCB, तो आप देख लीजिएगा VIRAT किस तरीके से खेलेंगे, because Saurabh Ganguly सामने होंगे, पिछली बार हाथ भी नहीं मिलाया था, अनफॉलो भी हो गया था, गौतम गंभीर से आपने देख लिया क्या हो गया।
लेकिन यहाँ से सुशांत सर, यहाँ से एक बात जरूर कहना की रहने वाली है कि आपने जरूर यहाँ पे क्या कि जो MATCH यहाँ पर कल होने वाला है, लेकिन सबको उस MATCH से ज्यादा इंतजार होगा उस MATCH के बाद का कि वो कल हाथ मिलेगा या नहीं। लेकिन अगर आप कल का MATCH एक और पॉइंट पे आते हैं, RCB दिल्ली वाले पे भी आते हैं, लेकिन किसी ने ये बात अभी शायद नोटिस नहीं की है, अगर मुंबई कल का MATCH जीत गया तो मुंबई सीधा नंबर 2 पे छलांग लगा रहा है।
या
उसके बाद 12 पॉइंट्स हो जाएंगे क्योंकि आज राजस्थान हार गया।
बहुत बड़ी छलांग है नितिन, अभी खुशी हुई नहीं है तो मत नाचो।
ये सोच सोच के भी खुशी मना लेते हैं।
Mumbai versus
CSK El Clasico,
Mumbai Chennai afternoon,
Mumbai Chennai.
expression ने सब कुछ बोल दिया।
Mumbai Chennai है कल। ओ तेरी, अगर मुंबई चेन्नई है कल तो फिर आपको पता चल ही जाएगा कि मुंबई जा रही है ऊपर, because कल मुंबई मुझे लग रहा है जीत रही है।
सही बात है, लेकिन पिच चेपॉक का है, पिच चेपॉक का है, यहाँ मुंबई का इतिहास जरूर अच्छा रहा है, लेकिन बॉलिंग उतनी ज्यादा खास नहीं है उनकी।
देखिए इस टाइम पे हाँ, बस ये है कि टॉस अगर मुंबई चेस करती है तो उनको फायदा रहेगा, अगर वो डिफेंड करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। बट फिर भी मुझे लग रहा है जिस फॉर्म में चेन्नई है, और सॉरी हाँ चेन्नई भी जिस फॉर्म में है और मुंबई भी जिस फॉर्म में है, I think Mumbai को जाना चाहिए, कल जीतना चाहिए मुंबई को। पहले पहला MATCH हार भी गए थे तो इक्वलाइज भी हो जाएगा और ये पता चल जाएगा कि PLAYOFF में इस बार दोनों एल क्लासिको तो है ही है, लेकिन दोनों बड़ी टीम्स मुंबई भी और चेन्नई भी, दोनों बड़ी टीम्स जो है वो PLAYOFF में जा रही हैं और इस बार घमासान युद्ध होने वाला है PLAYOFFs के लिए।
और साथ में हार्दिक भी ऑलरेडी पहुंच चुके हैं।
पहले PLAYOFFs के लिए भी होगा, PLAYOFFs में भी होगा।
हो
रॉबिन, बाहर से मेरा ब्लूटूथ स्पीकर देना।
हार्दिक का तो मेरे को डाउट ही नहीं था, हार्दिक का तो मुझे डाउट ही नहीं था कि वो जा रहे हैं, वो तो 101% मुझे पता था, हम सबको पता था, मुझे क्या सबको पता था GUJRAT TITANS जा रहे हैं। एंड साथ में ये भी है कि चेन्नई का भी हो गया था फिक्स। बड़े सारे लोगों का लग रहा था जिस तरीके से RAJASTHAN ROYALS खेल रही थी, जिस तरीके से पिछली बार GUJRAT TITANS को हराया था, कि शायद राजस्थान भी जाएगी।
बट पिछले MATCH देखकर, एक दो MATCH देख के मैंने बोल दिया था कि नहीं लग रहा, because इस तरीके की बैटिंग हो रही है ना इनकी स्पेसिफिकली, नहीं बॉलिंग कब तक सपोर्ट कर लेगी। और आप आज आपने देखा ट्रेंट बोल्ट भी नहीं चले, स्पिनर वगैरह है, बट जहां जहां पे पिच मिलेगी आज
और आज के MATCH की सबसे बड़ी बात ना कि जायसवाल को संजू सैमसन ने रन आउट करवा दिया। एक आपका ले दे के बैटर चलता है, उसको
<laughs>
उनकी
भी संजू सैमसन ने रन आउट करवा दिया।
और वो सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट भी बना सुशांत,
एक ही बैटर फॉर्म में,
हाँ,
because उसके बाद टीम पूरी तरह से बिखर गई, दे कोलैप्स्ड।
एक ही बैटर है जो उनका फॉर्म में है, उसका नाम है यशस्वी जायसवाल। बाकी पिछली बार भी देख लो अगर उठा के 200 तक जरूर पहुंच गए थे, बट यशस्वी जायसवाल मेरे ख्याल 125, 24, 25 था। नेक्स्ट हाईएस्ट रन था जो वो 18 रन था। 18 रन कहाँ, एक आदमी 124, दूसरा 18 रन। इसीलिए मैंने बोल दिया था RAJASTHAN ROYALS का चांस नहीं लग रहा। देखो RAJASTHAN ROYALS पिछली बार भी फाइनल पहुंचा था, वो जॉस बटलर की आउटस्टैंडिंग ब्रिलियंस पे पहुंचा था। जॉस बटलर हर MATCH में रन मार रहा था, हर MATCH में। तो जॉस बटलर को इस बार तो रन आ ही नहीं रहे, और इस बार जिस तरीके से चौथे नंबर पे आ गए, हीटअप हो गया सबका सब। MUMBAI INDIANS छोड़ने वाली नहीं है। CHENNAI SUPER KINGS का बस ये है जो एक पॉइंट उनका कम हो गया, शायद उनका खामियाजा भुगतना पड़े, बट मुझे नहीं लगता उसका भी उनको प्रॉब्लम होगी। वो जीतेंगे ही जीतेंगे, DHONI के अंडर छोड़ने नहीं वाले, वो भी बड़ी तगड़ी टीम है। आएंगे PLAYOFFs में यही गुजरात, मुंबई, चेन्नई और RCB. आप लोगों को अच्छा लगे, आप लोगों को बुरा लगे, जो देख रहे हैं उनको अच्छा लगे, बुरा लगे, जो मर्जी लगे।
और एक और बात पे आपकी टिप्पणी यहाँ सभी लेना चाहेंगे,
और RCB भी इस बार देखिए, पिछली बार PLAYOFF में आए थे तो without Virat Kohli, without Faf du Plessis आए थे, और विदाउट मैक्सवेल के थोड़े बहुत रन आए थे, बट दिनेश कार्तिक के रन थे। इस बार VIRAT KOHLI भी चल रहे हैं, फैफ डुप्लेसी भी चल रहे हैं, लेकिन बस यही चल रहे हैं। तो देखते हैं कि क्या होता है। ओवरऑल मुझे लगता है कि RCB को और तगड़ा खेलना पड़ेगा थोड़ा और। हाँ, हेजलवुड के आने से बेटर हुआ है, सिराज के आने से बेटर हुआ है, बट भैया ये क्रेजी IPL होने वाला है, because अभी भी ये कोई भरोसा तो है नहीं। वैसे मैं बोल तो रहा हूँ गुजरात, चेन्नई, मुंबई, RCB, बट कोई भरोसा नहीं है। कोई भी बाहर भी जा सकता है, कोई भी ऊपर भी आ सकता है। कल देखो अगर चेन्नई हार जाती है फिर से तो उनके लिए भी मुश्किल पड़ेगी, उनके लिए भी डेफिनेटली ये नहीं होगा कि 100% है ही है कि हम जा रहे हैं। So it's very very interesting. But कल देखो पहले Virat Kohli versus Sourav Ganguly, RCB versus DC.
पर आज एक और बात पे आपकी टिप्पणी लेना चाहेंगे। आज राजस्थान की टीम ने किया क्या, आपके एक मन प्रिय थोड़े हैं खिलाड़ी रियान पराग जी को आज फिर इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर ले आए, 6 गेंद पे 4 रन बनाए, राशिद खान का शिकार हुए, उसके बाद भाई साहब रिव्यू भी खराब करके गए हैं।
हाँ,
तो रियान पराग को आज एक और मौका मिला, फिर आपके जो सर्वप्रिय थोड़े से पसंद है आपको, वो भी आज थोड़ा सा डामाडोल करके काम।
करना।
रियान पराग, देखिए रियान पराग को बार बार डालने का रियान पराग को बार बार डालने का मकसद क्या है इनका, मुझे ये नहीं समझ में आती।
हाँ, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आए आज।
उनको कितनी बार ट्राई करेंगे, कितनी बार वो उनको बाहर करेंगे अंदर, मतलब कितनी बार उनको चेंज करेंगे। उनका चेंज, कोई प्लेयर आप तब चेंज करते हैं जब समझ में आती है कि कोई तरीका हो कि किस तरीके से वो बाहर हुए, अंदर हुए, क्या हुआ। तो लेकिन यहाँ पर मतलब देखो ना, अगर कोई और प्लेयर फेल हो रहा हो उसकी जगह पे खिला दिया किसी ऐसे प्लेयर को जो फॉर्म में हो, कोई ऐसा प्लेयर जो पहले ही फॉर्म में नहीं है उसको आपने ड्रॉप किया क्योंकि वो फॉर्म में नहीं है, फिर यहाँ पे आपने जगह बना ली उसी प्लेयर के लिए फिर से दोबारा, तो क्या दो MATCH के बाद उसमें कोई शक्तियां आ जाएंगी? या तो खिलाना है पूरा खिला लो, फिर दो MATCH में ड्रॉप कर देते हो जब फैंस चीखे मारते हैं, फिर आप उसको सुमड़ी में गुमड़ी अंदर डाल देते हो, फिर दो MATCH तीन MATCH नहीं चलता फिर आप बाहर निकाल लेते हो जब फैंस चीखे मारते हैं। RAJASTHAN ROYALS मजा नहीं आ रहा यार इस बार, उनकी अप्रोच देख के मजा नहीं आ रहा। एक दो MATCH जो जैसे जीटी वाला भी पिछला MATCH जीते थे, बहुत ब्रिलियंस पे जीते थे संजू सैमसन हेटमायर की, बट भरोसा नहीं हो रहा उनकी बैटिंग के ऊपर बिल्कुल भी। I think Jos Buttler का ना चलना सबसे बड़ा फैक्टर है उनके लिए कि शायद इस बार PLAYOFF उनका मिस हो जाए शायद।
तो नहीं जाने वाले आप।
PLAYOFF में सोचा, क्योंकि जिस तरह सीजन की शुरुआत हुई थी आपकी, आप हमेशा फेवरेट कंटेंडर्स में थे, आप टॉप 2 के अंदर वहां पर रहते थे, लेकिन वहां से
हाँ।
लेकिन एक बड़ी अपडेट आ गई है, एक बड़ी करुण नायर केएल राहुल को।
जो उनका पूरा हमें कमबैक आता हुआ देखने को मिल रहा है। करुण नायर जो है वो रिप्लेस कर रहे हैं केएल राहुल को लखनऊ सुपर जायंट्स की स्क्वाड में, इसके ऊपर भी जरूर बात करेंगे।
ओके,
हालांकि उनके आने से कुछ उतना ज्यादा इंपैक्ट टीम में ना पड़े, क्योंकि आप most likely Quinton de Kock को आते हुए देखेंगे कि क्रूशियल स्टेज है, करुण नायर कैसी फॉर्म के साथ आए, कैसी फॉर्म के साथ ना आए, वो एक बड़ा सवाल जरूर रहने वाला है। लेकिन फिलहाल हम यहाँ बात कर रहे थे POINTS TABLE को लिहाजा रखते हुए, टॉप पर जरूर गुजरात की टीम है, 14 मैचेस आपने टोटल खेलने हैं, 7 MATCH आपने ऑलरेडी जीत लिए हैं, 10 MATCH आपने भी खेले हैं, 4 MATCH आपके पड़े हैं, 4 में से सिर्फ 2 MATCH जीतने। शायद इस बार ऐसा हो सकता है क्या सुशांत भाई कि गुजरात, चेन्नई, मुंबई ये तीनों ही आपको PLAYOFF में अंदर पहुंचने के बाद ट्रॉफी की जंग में भिड़ते हुए नजर आए, हार्दिक वर्सेस DHONI वर्सेस ROHIT.
बहुत पॉसिबल है, बहुत पॉसिबल है भाई।
तो मैं तो बोला ही है, मैंने तो बोला ही है ये कि 100% आ रहे हैं, और इनके साथ साथ RCB भी आ रही है, RCB भी आ रही है इनके साथ 100%। और लग ही रहा है मुझे ये कि ये तो आ ही रहे हैं सारे के साथ। और RCB भी देखिए, ये हॉट अप होगा, ये हीट अप होगा जबकि आप मेन आपकी जो है ना, क्या कहते हैं, आपका मेन जो PLAYOFF शुरू होगा तब आएगा असली मजा। कौन क्वालिफायर में होगा, कौन एलिमिनेटर में होगा, कौन फाइनल में जाएगा। बट PLAYOFF में एक बार आ गए तो मुंबई तो नहीं छोड़ने वाली, और CSK भी मुझे लग रहा है नहीं छोड़ने वाली। इसीलिए हमने थोड़े दिन पहले भी वीडियो करा था मुंबई versus CSK final.
Highly possible in fact Sushant, इस समय जिस तरह से हम रियलिस्टिकली चीजें देख भी रहे हैं ना कि मुंबई अगर कल का MATCH जीत जाते हैं तो ये सीधे 6 से 2 पे छलांग तो लगाएंगे, बट RCB आप कह रहे हो equally in that contention right now, आप पंजाब को भी रख सकते हो, लखनऊ के भी अभी कुछ मैचेस बचे हैं, लेकिन लखनऊ को इस समय मैं खुद भी कंटेंशन में नीचे रखूंगी, but Punjab equally strong contender इस समय। Rajasthan is almost out, the field is very open अभी।
हाँ मैं तो बोल ही रहा हूँ, मैं तो बोल ही रहा हूँ राजस्थान। और मेरे को आप लोग से सुनना है, आप लोग बताइए राजस्थान को प्रॉब्लम क्या हुई है आज, क्या लग रहा है आपको, क्या लगता है राजस्थान जाएगी कि नहीं जाएगी?
नहीं, पर्सनली अगर आप मुझसे पूछोगे तो मुझे नहीं लग रहा यहाँ से राजस्थान अब जा सकती है, because एक तो POINTS TABLE पे भला ही अभी उनके लिए सिचुएशन बहुत स्कैरी ना हो, लेकिन जो सिचुएशन और स्कैरी बन रही है वो है कि जो और टीमें हैं, मुंबई, पंजाब, लखनऊ, चेन्नई, ये ज्यादा स्ट्रांगली आने वाली है आने वाले गेमों में to make a comeback and go and get into the flow.
और बताइए।
Plus जिस समय एक टाइमिंग होती है ना यार, अभी राजस्थान का जो डिप आया है ना बहुत क्रूशियल टाइम पे आया है, जब चीजें इनके लिए इस समय इनको मोमेंटम पकड़ना चाहिए था और एक पेस मेंटेन करनी चाहिए थी, they are now dipping down and other teams are going up. So this is not going to work in their favor, because every 2 points lost right now, I feel, is going to come down very heavy on that team, because दूसरी टीम होगी जो 2 पॉइंट्स आसानी से ले सकती है। ये 2 पॉइंट्स के खेल बहुत बड़ा हो जाएगा अब यहाँ से।
यहाँ पर ये जो है वो दिक्कत कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत यहाँ बढ़ सकती है अगर आप उसके ऊपर नजर डालें, और बहुत सोच समझ कर यहाँ पे जो है वो अब RAJASTHAN ROYALS को अपने बचे हुए मुकाबलों में जो है वो परफॉर्मेंस करके देना होगा। अगर आप एक भी MATCH यहाँ से हारते हैं तो you are almost out of the competition. Rajasthan है भला वो पंजाब है, वो दोनों इस समय सेम पेज पर खड़े हैं। 10 में से, स्पीकर बंद कर लीजिए, 10 में से मात्र 5 मुकाबले जो है वो वहां पर जीते गए हैं। 10 में से मात्र 5 मुकाबले वहां पर अभी तक जो है वो राजस्थान ने जीते हैं। लेकिन अभी के लिए अगर ऐसा वो सिनेरियो जाता है तो जरूर Gujarat is in a comfortable position and बाकी rest all teams have to think something really really good.
अच्छा, यहाँ पर अगर आप एक बार POINTS TABLE दिखा दें जरा और उसके डीपली।
ये लीजिए।
हाँ बिल्कुल। कौन कौन सी टीम है अगर अगले अपने मैचेस वो हारती हैं तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि बहुत मुश्किल, तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है भैया माला जी एक बार,
एक सेकेंड, एक बार ये जरा स्पीकर का इशू यहाँ पे बंद कर देंगे, मेन पावर सोर्स से इसको प्लीज बंद कर दीजिए, सीधे सीधे आके प्लीज।
हाँ तो अभी देखो जीटी के 10 MATCH हो चुके हैं, 10 में से उन्होंने 7 जीत लिए, 3 हारे हैं। ऑलमोस्ट अगर वो अगले 2 मैचेस जीतेंगे तो GT is in the qualifiers.
Sir phone निकाल दीजिए प्लीज।
उसके अलावा अभी इस वक्त एलएसजी के 10 मैचेस हुए हैं, 5 जीते हैं, 4 उन्होंने हारे हैं और POINTS TABLE पर सेकंड नंबर पर भले ही हैं लेकिन 11 अंक हैं उनके। CSK की हम बात करें, 10 में से 5 जीते, 4 उनका उन्होंने हारे हैं और इन्हीं दोनों टीमों का जो MATCH रद्द हुआ था, एक एक पॉइंट इनको स्प्लिट हुआ है और मिला है। RR 10 में से 5 जीते, 5 हारे। अब इन टीमों को हम देख लें और नीचे से पंजाब की टीम है, पंजाब और केकेआर, जिनके 10-10 मैचेस हुए हैं। अब अगर आप एलएसजी और CSK और RR को हम देख लें, RR जिस समय पर टीमें पीक कर रही हैं, RR उस समय पर डिप कर रहा है। ये बात हम सिर्फ RR के लिए नहीं कह रहे हैं, ये बात हम सिर्फ CSK के लिए भी कह रहे हैं, क्योंकि CSK जिस टीम ने शुरुआत में सबको हैरान कर दिया था कि यार इतनी ऐसी बॉलिंग के बावजूद, क्योंकि तो शुरुआत में बॉलिंग बहुत खराब थी CSK की और उसके बाद इंजरी भी हो गई, 4-5 प्लेयर CSK के इंजर्ड हो गए और उसके बावजूद CHENNAI SUPER KINGS की टीम ने मेंटेन किया टॉप 4 में। लेकिन अब क्योंकि बिजनेस एंड के टुवर्ड्स हम नीचे धीरे धीरे जा रहे हैं, CSK का डिप आ रहा है।
हम्म
अगर CSK अगला MATCH अपना हारती है, और ये बात क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उन्होंने एक MATCH ज्यादा खेला है, अगर आप, मैं ये मत सोचना कि CSK और MI के
हम्म हम्म।
जी।
हाँ।
कॉन्टेक्स्ट में बोल रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने CSK ने एक MATCH ज्यादा खेला है, और अगर CSK ये MATCH हार जाती है तो क्या होगा, CSK के 11 मैचेस हो जाएंगे और 5 वो जीतेंगे, 5 हारेंगे और POINTS TABLE पर 11 ही नंबर रहेंगे, which means कि CSK फिर RCB और MI पंजाब के चांसेस बढ़ जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म। 11 रहेगी। Which means RCB और MI और पंजाब के चांसेस बहुत ज्यादा खुल जाते हैं।
वहीं कल अगर MI, क्योंकि CSK कल हारती है तो MI ऊपर पहुंच जाएगी, और नीचे से अगर RCB भी जीत जाती है तो RCB ऊपर पहुंच जाएगी। अब सबसे बड़ी चीज ये है कि RCB MI के 12-12 पॉइंट्स हो जाएंगे और CHENNAI SUPER KINGS के रहेंगे सिर्फ 11। अगले अगर आकर सिर्फ चेन्नई अगले 3 मैचेस में, अगर कल का MATCH आप निकाल दो, चेन्नई के 4 मैचेस बचे वो हारते हैं, तो उनको क्वालिफाई करने के लिए 3 मैच तीनों जीतने पड़ेंगे ताकि उनके 17 हो, क्योंकि 16 पे I don't think qualification इतना आसान होगा, क्योंकि वहां पर फिर नेट रन रेट जो है वो आगे आके फंसेगा और नेट रन Rate जिसका बेहतर होगा वो टीम पहुंच जाएगी।
ताकि उनके 17 अंक हो सके। आके फंसेगा। Yes.
तो आप कोई भी टीम नहीं चाहेगी इस वक्त कि वो 16 पॉइंट सोच ले, क्योंकि 16 पॉइंट पे इतनी आसानी से क्वालिफाई आप नहीं कर सकते हो। तो इसका मतलब ये है कि चेन्नई का अगला MATCH बहुत ज्यादा क्रूशियल होने वाला है, मोर देन MUMBAI INDIANS, क्योंकि Mumbai ने 9 मैचेस खेले हैं।
And in all of this context हमने अभी तक लखनऊ का नाम एक बार क्यों नहीं लिया है?
लखनऊ, मैं लखनऊ पे ही आने वाला था।
मुंबई, पंजाब सबका हुआ।
लखनऊ का अगला MATCH किससे है?
जीटी संडे को है।
लखनऊ का अगला MATCH है जीटी से। अब देखो ये दोनों मैचेस भी अगर लखनऊ जीत जाती है, अगर लखनऊ परसों ये मुकाबला जीत जाएगी गुजरात से, तो गुजरात तो चलो 14 है, कुछ नहीं होगा गुजरात को, गुजरात के बचे हुए मैचेस हैं, लेकिन लखनऊ 13 पर आ जाएगी और Lucknow अगर 13 पर आ गई तो उसका मतलब और Complex हो जाएगा ये।
हम्म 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 हम्म। 13 अंक, कुछ नहीं। लखनऊ 13 पे आ जाएगी। Second spot, second spot.
तो एक बार POINTS TABLE ना इसी पे लगा दें, थोड़ा फोन से देखने में इधर रहेंगे।
<laughs> हाँ, या बेसिकली लखनऊ 13 पे होगी तो मतलब ये होगा कि गुजरात 14 पे रह के नंबर 1 पे रहेगी, लेकिन लखनऊ नंबर दूसरे स्थान पे आ जाएगी 13 अंकों के साथ।
हाँ
अगर कल चेन्नई हारती है नितिन, तो इसका मतलब है कि MI और शाम वाला मुकाबला अगर RCB जीतती है, हम ये अज्यूम कर रहे हैं, तो MI और RCB along with GT and LSG over the course of this weekend हमारी टॉप 4 टीमें निकल आएंगी, ये हो जाएगा।
अच्छा, अगर कल मुंबई से फॉर एग्जांपल हार जाती है,
हम्म
हाँ,
अगर मुंबई, अगर कल एक मुंबई का भी ले ले, क्योंकि बहुत लोग बोलेंगे कि कोबरा भाई तो MI को सपोर्ट करते हैं, तो अगर मुंबई अगर कल यहाँ पर हार जाती है तो, और RCB अगर जीत जाती है तो RCB ऊपर पहुंच जाएगी, RR फिर CSK भी वहां पर रहेगी।
हम्म हम्म। ले लेते हैं, नहीं हम पॉसिबिलिटीज डिस्कस कर रहे हैं अभी। हाँ हाँ। हम्म। RCB ऊपर क्यों पहुंचेगी? पहले चेन्नई पर हो, चेन्नई तीसरे स्थान पे ही रहेगी
हाँ सॉरी, मैं ये कह रहा हूँ अगर मुंबई हार जाती है और RCB कल का MATCH जीत जाती है, क्योंकि मोस्ट लाइकली ये है कि RCB दिल्ली से जीत रही है, ज्यादातर
चेन्नई जीत के दूसरे पर आएगी
तो RCB तीसरे स्थान पे आ जाएगी।
सबका ये है, तो RCB आ जाएगी आपके लिए दूसरे स्थान पर, चेन्नई ऊपर पहुंच जाएगी। हाँ चेन्नई के 13 हो जाएंगे, RCB दूसरे स्थान पर आ जाएगी।
भाई, चेन्नई दूसरे पर आ जाएगी।
हाँ RCB तीसरे पर रहेगी, तीसरे पर रहेगी।
RCB अगर जीतती है तो तीसरे पर आ जाएगी 12 अंकों के साथ। Thing is really clear. But कल राजस्थान को झटका है, अगर वहां पे RCB जीतता है या फिर वहां पर चेन्नई की जीतते है या मुंबई जीतते है, RCB को राजस्थान को मोस्टली झटका ही है RCB और मुंबई की जीत के साथ।
हम्म। हर तरफ से। हम्म।
फिलहाल ये हमने जो है वो POINTS TABLE पर कुछ हद तक एक DISCUSSION किया है।
बेसिकली राजस्थान हर तरीके से इस वीकेंड पर एक डेंजर स्पॉट में है। जो भी टीम जीतती है वो ऑब्वियसली राजस्थान के ऊपर जाने वाली है। अगर चेन्नई है तो वो ऊपर रहेगी, अगर मुंबई है तो वो ऑटोमेटिकली ऊपर आ जाती है, अगर RCB है तो वो भी ऊपर निकल आते हैं कल। और परसों में अगर जीटी और लखनऊ है तो जीटी तो ऑलरेडी ऊपर है ही, लखनऊ भी ऊपर रह जाएगी।
मुंबई के लिए इतना है।
मतलब हर केस इन सिनेरियो में राजस्थान टॉप 4 से इस वीकेंड पे नीचे आ ही जाएगा। और उसके बाद उनके लिए टॉप 4 में वापस जगह बनाने का मतलब है कि ना सिर्फ वो अपने बाकी सारे रिमेनिंग मैचेस जीते, बल्कि उसके साथ साथ वो इस गेम पे भी अब डिपेंडेंट होंगे कि बाकी टीम्स कौन से मैचेस हार रही हैं और कौन से जीत रही है। मेजरली कौन से मैचेस टीम्स हारती हैं, वो कॉम्बिनेशन अब राजस्थान के लिए जरूरी बन जाएगा अलॉन्ग विद विनिंग।
अच्छा, इसमें एक पॉइंट और रह गया।
हाँ,
कल MI खास तौर पर मैं बात करूं, चेन्नई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट MATCH है, लेकिन Mumbai और हाँ सिंपल, मुंबई और अगर RCB को हम देखें, इन दोनों के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट MATCH है, क्योंकि अगर मुंबई हार गई तो 10 मैचेस हो जाएंगे, बचे 4।
कीप it simple, उतना घुमाना नहीं अब। हाँ। हम्म हम्म हम्म
क्वालिफिकेशन के लिए आपको 18 तो चाहिए ही चाहिए, 16 पे इतनी आसानी से नहीं होगी, तो इन्हें 4 में से 4 जीतने पड़ेंगे।
हम्म हम्म यस, और वही केस
और वही केस हो जाएगा, अगर RCB हार जाएगी तो RCB को 4 में से 4 जीतने पड़ेंगे।
मेरे को लग रहा है the fight for the top spot, sorry fourth spot, apart from तीन जो मैं अभी बता सकती हूँ वो होंगे गुजरात, चेन्नई, और जिस तरह से अभी करंट सिनेरियो लग रहा है हो सकता है मुंबई आ जाए। अगर मुंबई नहीं होती है तो थर्ड स्पॉट होगा RCB का और चौथा हो सकता है लखनऊ। तो कॉम्बिनेशन कुछ ऐसे है, गुजरात, चेन्नई, मुंबई, लखनऊ और बैंगलोर, इन 5 टीमों में फाइट हो जाएगी टॉप 4 के लिए।
लखनऊ। देखिए फाइट अभी मैं साफ साफ कहूंगा ये फाइट जरूर रहने वाली है, but the current situation is this, Gujarat का काम कंफर्म है, Gujarat is all through the playoff.
open है।
उसके नीचे की जो भी बाकी की 3 टीम्स हैं, आने वाले हफ्ते में जैसा परफॉर्मेंस रहेगा आप उसी लिहाजे पर आंकेंगे।
हम्म हम्म
उससे पहले आप कुछ कहें, it's really early to say. अब सपोज करो कल मुंबई MATCH हार जाए, ठीक है, अपने अगले बचे हुए अपने 4 में से 3 MATCH मुंबई हार गया, बचता क्या 5 बचे, 5 में से 4 MATCH हार गया, क्या रह गया?
हम्म हम्म आउट। हाँ, कुछ भी नहीं।
चेन्नई की टीम के 4 बचे, 4 में से 3 वो हार गया, भाई उसका भी काम खत्म है।
हम्म
सो it's almost clear कि अगले मैचेस जो है वो हर एक टीम के बताएंगे।
hmm
Gujarat is all through the qualifiers, that is all through done. ये मेरी तरफ से।
अच्छा, इस POINTS TABLE को देख के मैं अब इस डिसीजन पे आ पा रहा हूं कि इस सीजन में कोई एक टीम जरूर होगी, और हो सकता है एक से ज्यादा भी हो, जो 16 पे क्वालिफाई करे,
हम्म हम्म हाँ, पॉसिबल है। वो फोर्थ स्पॉट वाला, वो फोर्थ स्पॉट वाला होगा।
जो 16 पे क्वालिफाई करे। अगर आप, हाँ वो अगर आप इस सिचुएशन में देखें, अगर जैसे लक्षित ने बोला कि अगर मुंबई अपने 4 में से 3 मैचेस हार जाए या फिर चेन्नई अपने मैचेस हार जाए तो क्वालिफाई कौन करेगा फिर?
हम्म जी, तो पंजाब और बैंगलोर ओपन स्पॉट में, राजस्थान भी पीछे से या
पंजाब बैंगलोर ओपन स्पॉट में। तो अभी भी अगर आप हम उस हिसाब से देखें ना, तो देखो हंसी आएगी लोगों को, केकेआर भी उस हिसाब से फिर लीग में है।
हम्म मत करो और कॉम्प्लिकेट।
केकेआर क्या लीग में है
अगर 4 में से 4 जीत गए वो,
नितिन नहीं, please take it back, please take those words back, please Gurudev.
भाई, वो जीत नहीं सकता। KKR 4 में से 4 जीत नहीं सकता। कोबरा रहने दे, छोड़, बैठ जा बैठ जा।
आप केकेआर के मैचेस देख लो, please take those words back, मतलब लोग आपके ऊपर चढ़ जाएंगे। नहीं नहीं नहीं, केकेआर के कोई चांसेस नहीं है। केकेआर के आने वाले मुकाबले भी जिन टीमों के साथ है इम्पॉसिबल है।
चलो मान लिया केकेआर के मान लिया चांसेस नहीं है, केकेआर को यहाँ से अभी हटाते हैं, 8 9 10 कोई चांसेस नहीं है, लेकिन 16 पर कोई ना कोई टीम यहाँ पर जाने वाली है, क्योंकि वो 16 अंकों पर ही जाएगा और वहां पे नेट रन रेट अब से टीम जो है ना, अब नेट रन रेट को कंसीडरिंग में लेना शुरू कर दिया होगा कि भाई नेट रन रेट हमें अब
फोर्थ स्पॉट वाला जो होगा वो 16 अंकों पे फंस सकती है, बात सीधी सी चीज है।
आज वही तो गुजरात ने किया है।
अच्छा करना है।
गुजरात का नेट रन रेट थोड़ा सा बिगड़ रहा था, उन्होंने उसको संवार के सबसे बेहतर नेट रन रेट बना लिया।
बहुत भाई,
The thing they needed उन्होंने आज वो कर दिया। अभी गिल का विकेट ना आया होता ये MATCH आपको और जल्दी खत्म होना नजर आ रहा था।
या 11 ओवर या 10 ओवर में खत्म था।
रन रेट के मामले से अगर हम देखें तो राजस्थान अभी भी ठीक है, क्योंकि 0.48448 है।
राजस्थान के लिए नेट रन रेट यार तब काम करेगा ना जब वो अपने पॉइंट्स पहले बढ़ाएं। अगर पॉइंट्स ही नहीं बढ़ रहे तो नेट रन रेट
अगर आप वो भी
यार पॉइंट्स की बात नहीं है,
क्या होगा?
सोचो
Rajasthan need to have their form back.
Yes, या
Rajasthan की बैटिंग नहीं चल रही है, बॉलिंग नहीं चल रही है, तो POINTS TABLE इस समय सबसे ज्यादा साफ साफ क्लियर नजर आ रहा है।
हाँ
गुजरात की टीम की क्वालिफिकेशन यहां से डन है।
हाँ हाँ,
अगर कल का MATCH चेन्नई जीतता है तो they are one step really ahead than all the other teams. लेकिन अगर कहीं कल का MATCH MUMBAI INDIANS जीत जाता है, they are the almost team which is back in the business.
सीधे second.
इसको आप टूर्नामेंट का सबसे बड़ा कमबैक कहोगे, क्योंकि सीजन के पहले हाफ में जो टीम 8, 9 और 10 पर रेंग रही थी उससे ऊपर नहीं आ रही थी, लेकिन उसके बाद लगातार जीत पर जीत, जीत पर जीत दर्ज करते करते अब वो इस कगार पर है।
हम्म हम्म
अगर कल का MATCH जीते वो नंबर 2 पर है।
हम्म hmm hmm
कल अगर मुंबई जीता, they are almost near to the qualifiers, क्योंकि इन्होंने अभी बाकी सब टीमों से एक MATCH कम खेला है।
हम्म
They have just played 9 matches, Chennai के 10 हो गए, कल चेन्नई का 11वां है तो मुंबई का कल वहां पर 10वां MATCH रहने वाला है, तो उसके चलते वो अपने आप को एक कंफर्टेबल सिचुएशन में पाने वाले हैं।
हम्म हम्म
जबकि दूसरा MATCH कल का जो दिल्ली की टीम जीते हारे शायद ही किसी को कोई फर्क पड़ेगा, लेकिन अगर कल दिल्ली जीत जाती है तो RCB को झटका बहुत ज्यादा जोर का लगने वाला है, क्योंकि उसके बाद RCB के चांसेस रह जाएंगे सिर्फ और सिर्फ 18 अंकों पर जाने तक, और 18 अंक मतलब आपकी क्वालिफिकेशन वहां से तभी कंफर्म रहेगी।
हम्म हम्म हम्म
अगर कहीं कल का MATCH RCB हारता है तो उसके बाद RCB को चाहिए कि वो 4 में से 4 बचे हुए MATCH जीते,
तो चमत्कार हो गया।
जीते।
अगर वो यहां से अपनी PLAYOFF में जाने की उम्मीदों को पूरा कंफर्म रखना चाहते हैं।
और बहुत सारे लोग लक्ष्य दादा क्या कह रहे हैं कि